फ्रेंड्स नमस्ते। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में HISTORY से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और वो भी मेनली art and culture का होगा। और art and culture में जो पेंटिंग का सेक्शन है उसी से रिलेटेड होगा। तो पेंटिंग का जो टॉपिक है ना, थोड़ा बोरिंग टॉपिक हो जाता है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको उसको इंटरेस्टिंग वे में और उसके, अ, उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस के फॉर्म में आपको डील कराने की कोशिश करूँगा। टेन क्वेश्चंस मैंने सेट किया है पेंटिंग फॉर्म में, तो आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और फैक्ट भी क्लियर हो जाएगा। JNU के लिए इंपॉर्टेंट है, UPSC के लिए एंड state Pcs exams के लिए, इन तीनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि art and culture का सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है तीनों के लिए। हर एक साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं मेनली, तो उसी के रिलेटेड मैं आपसे यहाँ पे डील करने की कोशिश करूँगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन जो नीचे यहाँ पे फोर ऑप्शन दिए गए उनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो सही है। तो वन बाई वन करके पढ़ के देखते हैं दोस्तों। ए ऑप्शन क्या बोल रहा है, the history of art and painting in India begins with the prehistoric rock paintings at Bhimbetka caves in Madhya Pradesh. B option है Indian painting, Indian painting show the good interpretation of perspective. C option, Indian paintings tradition trace backs to the Ajanta and Ellora caves between third century BC and tenth century AD. And D option, Brihadeeswara temple painting is a second century wall painting. तो इसका जो ऑप्शन होगा दोस्तों ना, वो केवल ए इसका ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। मतलब जो हमारे यहाँ के HISTORY है, आ, ART का और पेंटिंग इंडिया में, वो आपका प्री हिस्टोरिक टाइम से ही स्टार्ट होता है, जब भीमबेटका में, आ, पेंटिंग मिली हुई थी। इसको दोस्तों ओल्डेस्ट पेंटिंग भी कंसिडर किया जाता है। भीमबेटका केव्स मध्य प्रदेश में है, उसके वॉल पर बने हुए पेंटिंग्स हैं। तो सेकंड क्वेश्चन नंबर पे आते हैं, which of the following pairs is correctly matched. यहाँ पे अलग अलग पेयर दिया हुआ है, दो स्टेटमेंट है, Brihadeeswara temple Lepakshi and Veerabhadra temple Thanjavur. तो ये दोनों करेक्टली मैच नहीं है, तो इसका आंसर होगा दोस्तों D, none of the above. ये दोनों करेक्टली मैच नहीं है, इसको उल्टा कर दीजिए, यानी कि बृहदेश्वर टेम्पल जो है वो थंजावर में है एंड वीरभद्र टेम्पल जो है वो लेपाक्षी में है। क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं दोस्तों, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। हम नीचे यहाँ पे टू स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, आपको कंसीडर करना है। Um, Ragini painting depicting musical notes are famous in the world. Ragini painting depicting musical notes are famous in the world. And second statement, Kalamkari paintings painted on the wall of Veerabhadra temple is situated in Lepakshi. तो क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है? तो इसका आंसर जो होगा वो होगा C, one and two statement are the correct. Ragini temple जो, रागनी पेंटिंग जो है वो आपका वर्ल्ड फेमस है एंड जो कलमकारी पेंटिंग है वो आपका वीरभद्र टेम्पल जो लेपाक्षी में वो सिचुएटेड है, तो इसीलिए इसका आंसर दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं दोस्तों। यहाँ पे तीन स्टेटमेंट नीचे दिया हुआ है और उन्हीं में से आपको देखना है कि कौन करेक्टली मैच्ड है। तो यहाँ पे देखिए एक बार पढ़ते हैं क्वेश्चन को। Consider the following statement related to the types and technique of paintings mentioned in the Hindu and Buddhist literature and choose the correct option. पहला स्टेटमेंट क्या है, लेप, लेप्या चित्रा जो है वो मॉडर्न प्रेजेंट मॉडर्न रिप्रेजेंटेशन है। लेखा चित्र जो है वो क्या आपका line drawing and line drawing on the painting textile and धूली चित्रा, क्या ये आपका पेंटिंग ऑन द फ्लोर है? ये चारों तीनों ऑप्शन सही है मैच या नहीं है, ये देखना है। तो इसका आंसर जो होगा सी होगा, two and three the correct answer. यानी कि लेख, लेखा चित्र जो होता है दोस्तों line drawing on the painting textile होता है एंड धूली चित्र जो होता है जो फ्लोर पे बनाया जाता है, यानी कि जो सतह पे बनाई जाती है। तो इसलिए इसका आंसर जो होगा वो सी होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बात है दोस्तों, which of the following text mentioned below talks about Indian paintings. इसमें देखिए चार स्टेटमेंट दिया हुआ है, चार आपका यहाँ पे टेक्स्ट बुक्स दिए गए हैं, उनमें आपको ये पता करना है कि क्या ये चारों में से कोई ऐसा है जो कि पेंटिंग के बारे में डिस्कस करता है। तो देखते हैं, विनय पिटक जो आपका दोस्तों बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, फोर्थ से थर्ड सेंचुरी में ये कंपाइल किया गया था, मुद्रा राक्षस, कामासूत्रा एंड विष्णु, विष्णु धर्मोत्तर पुराणा। तो ये चारों आपको डिस्कस करता है कि नहीं पेंटिंग का वो देखना है। तो इसका आंसर होगा डी दोस्तों, ये चारों के चारों, चाहे विनय पिटक हो, मुद्रा राक्षस हो, कामासूत्रा हो एंड एंड विष्णु धर्मोत्तर पुराणा हो, ये चारों के चारों डिस्कस करता है इंडियन पेंटिंग के बारे में, इनको पायनियर माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आते हैं, कामासूत्रा वाज रिटन बाय। दोस्तों कामासूत्रा किसके द्वारा लिखा गया है? इसका आंसर होगा वत्स्यायन। ये वत्स्यायन के द्वारा ही लिखा गया था बुक कामासूत्रा। अर्बनाइजेशन के बारे में बहुत ऑथेंटिक बुक है and different posture of the sex, तो ये that is the very important. Next question दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन, प्ले एक नाटक है जिसका नाम है Mudra Rakshas, which was written by Visakha Dutt. Visakha Dutt ने मुद्रा राक्षस लिखा था, लेकिन किस आ, समय लिखा था ये आपको देखना है। Second century AD, third century AD, fourth century AD and fifth century AD. इसका आंसर होगा D, fifth century AD. Question number eight पाते हैं दोस्तों, which of the following option और options is are correctly matched. First statement, यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, पढ़ते हैं। Murals, murals paintings are drawn on the on the solid structures wall. Second, Ajanta caves painting and Kailashnath temple paintings are the two examples of murals. And third, Palas of Bengal were the pioneer of the mural paintings, sorry miniature paintings. दो प्रकार के पेंटिंग्स होते हैं, म्यूरल्स एंड मिनिएचर्स, तो उसी से रिलेटेड स्टेटमेंट है, तो इसका आंसर देखना है। इसका दोस्तों आंसर होगा one two and three only. इसका आंसर जो होगा वन टू एंड थ्री जो होगा वो करेक्ट होगा। कैसे? तीनों सही है। म्यूरल पेंटिंग्स जो है वो सॉलिड स्ट्रक्चर पे वॉल पे बनाया जाता है, और अजंता केव्स और कैलाशनाथ केव्स जो है वो आपका बहुत बड़ा, बहुत ग्रेटेस्ट माना जाता है उसको म्यूरल पेंटिंग का। और जो पालास थे बंगाल का, उन्होंने ही मिनिएचर पेंटिंग को शुरू किया था दोस्तों, एक तरीके से पायनियर उनको माना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे आते हैं दोस्तों, which of the following statement is correctly matched. चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं दोस्तों और उनमें से आपको सही चुनना है। पहला है the art miniature painting, the art of miniature paintings reached its glory during British period. Second option, Kailash sorry Kishangarh, Marwar and Mewar school of painting are the successor of miniature paintings. And D C option, Paintings on the wall of caves and uh, temples depicts many aspect of Buddhism, sorry Hinduism only. And D option, murals and fresco are known as Bhavachitra while portraits are known as Bhittichitra. ये उल्टा है दोस्तों, भित्ति चित्र उसको बोलते हैं जो म्यूरल्स एंड फ्रेस्को होते हैं, तो इसलिए इसका आंसर जो होगा वो डी होगा। किशनगढ़, मारवाड़ एंड मेवाड़ जो स्कूल है वो मिनिएचर पेंटिंग के सक्सेसर माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ दोस्तों और last number question, consider the following statements regarding the prehistoric painting and select the correct one. चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, उसमें से नीचे आपको कोर्स के जरिए चुनना होगा। Paintings paintings are drawing, paintings are drawing are the old, paintings are drawings are the oldest art form practised by the human beings to express themselves. जो पेंटिंग है वो सबसे पुराना आ, एक तरीके से बोल सकते हैं कि आर्ट है जो कि इंसान अपने आप को एक्सप्रेस करता है फीलिंग्स को। Second option, paintings on paintings of Palaeolithic phase are linear representation. जो पैलियोलिथिक फेज के पेंटिंग्स थे वो लीनियर रिप्रेजेंटेशन दिखाते थे। And in Palaeolithic paintings green paint green paintings are of dancer and red one are of hunters. Bhimbetka caves painting were discovered in eighteen century AD. तो इसका आंसर दोस्तों कौन सा होगा? इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ए, यानी कि one two and three the correct answer. लेकिन जो चौथा है वो आपका गलत है, वन भी सही है, टू भी सही है और थ्री भी सही है। तो ये दोस्तों टेन हमारे पास में क्वेश्चंस थे जो कि आपका INDIAN PAINTINGS पे बेस्ड थे, जो कि अलग-अलग टाइम पीरियड के थे, अलग-अलग टाइम पीरियड के यहाँ पे पेंटिंग्स पे बेस्ड क्वेश्चन थे जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you so much. Next video में आपको नेक्स्ट कॉन्सेप्ट और नेक्स्ट क्वेश्चंस को डिस्कस करूँगा।